स्मार्ट सिटी स्मार्ट व्यक्ति, स्मार्ट सिटी, स्मार्ट मोबाईल फोन सब कुछ स्मार्ट और ये मोदी जी के और देखे गए सपनों में से एक सपना है जो देश के सो शेहरों को स्मार्ट सिटी बनाना चाहते है पर क्या आज की तारिक में हमारे लिए संभव है जो स्मार्ट सिटी बनाने के लिए लाखों करोड रुप्या जिसकी जरूरत है, आवश्यक्ता है ये हम कर पाएंगी क्या, देश कर पाएगा क्या मैं तो मानता हूँ कि जो हमारे वर्तमान शहर हैं अगर इन्हीं शहरों को साफ सुतरा कर लिया जाए इन्हीं शहरों में सुरक्षा व्यवस्ता दुरस्त कर दी जाए इन्हीं शहरों में जो वहानों की व्यवस्ता है ट्रेफिक की व्यवस्ता है वो सही कर दी जाए इन्हीं बिजली की वेवस्ता, पानी की वेवस्ता, रोजगार की वेवस्ता, सिक्षा की वेवस्ता, अगर यही सब कुछ सही कर दिया जाए, तो इस से जाता है, और स्मार्ट की हमें जरुवत क्या है आज की तारीक में, देश में, स्मार्ट सिटी की नहीं, अच्छे शहरों की जरु या होगा कुछ ना कुछ पर फायदा किसको होगा इसका आकलन भी हमें कर लेना जरूरी है Smart City का मतलब यह है कि ऐसा शहर जहां पे गंदिगी का नाम निशान न हो जहां पे सडकें इतनी साबसुत्री हों कि धूल जरावी कहीं भी दिखाई न दे Smart City का मतलब है कि जहां बिजली की पूरी अच्छी तरह से वेवस्ता हो Smart City का मतलब है जो शहर बिल्कुल अत्याधूनिक शहर हो जहां सिक्षा की वेवस्ता भहुत बढ़या हो जहां सब कुछ अपने आप चलता हो Digital India के Digitalization जिसको पूरी तरह से कर दिया गया हो जिसका और सब कुछ आटोमेटिक तरीक से चले ऐसा शहर और ऐसे शहर को बसाने के लिए आपको नई जगे चाहिएंगी नए इस्थान चाहिएंगे वहाँ पर यह बसाया जाएगा और इसमें लाखों करोड रुपे जो होंगे उसमें ठेका किसको दिया जाएगा अगर स्मार्ट सिटी है तो स्मार्ट बिजली भी होगी स्मार्ट मोबाइल वो भी फैसिलिटी भी होगी स्मार्ट बिल्डिंग भी होंगी इन सबका construction का जो वो है ठेका किसको दिया जाएगा, इनको बनाना का ठेका किसको दिया जाएगा सब अमीरों को, अडानी को, अंबानी को, बड़े-बड़े उद्योग पत्यों को, बड़े-बड़े ठेकेदारों को और इसमें जो पैसा होगा, उसकी लूट में कौन को शामिल होगा अधिकारी, करमचारी, सरकारी अधिकारी करमचारी होंगे, ठेकेदार होंगे, नेता होंगे और ये सरकार में बैठे हुए लोग होंगे, ये बड़े-बड़े बिजनिसमेन होंगे तो केवल और केवल एक तरह से ये जंता को लूटने का एक नया तरीका है नया ढ़ंग है और इस स्मार्ट सिटी से पहले मैं तो फिर यही कहूंगा कि स्मार्ट सिटी नहीं हमें साफ सुत्रे और जो जरूरी है उन सुब्धाओं से लेस उन सिद्धाओं से युक्त हमें शहर चाहिए अभी वही बना लीजिए अगर वो बन जाए तो फिर स्मार्ट सिटी का सपना देखिए और मेरी बास से जनता भी सहमत होगी हमें स्मार्ट सिटी नहीं चाहिए हमें साफ सुत्रे सहर चाहिए सिक्षा की जहां सही व्यवस्ता हो बिजली की जहां व्यवस्ता हो जहां पर सुरक्षा की व्यवस्ता हो पुलिस व्यवस्ता सही तरह के से काम करती हो लोगों की स्वास्थ सेवाएं अच्छी तरह से जहां काम करती हो वो उनको मिलें हमें ऐसा शहर चाहिए, ऐसे सिटी चाहिए, स्मार्ट सिटी हमें नहीं चाहिए मोधी जी, ऐसे सपने मत देखिए, जिन से देश का, देश की जनता का, उसके विकास का, उध्धार का कोई लेना दeना ना हो तो मैं जनता से ही कहूँगा हर चीज को बहुत इमांदारी से बहुत उसके गहराईे में जाकर जाचिये परकिये इससे किसको फायदा हो रहा है और कितना फायदा हो रहा है और किसको नुकसान हो रहा है अगर ठीक लगता है तभी नहीं तो आने वाले 2019 में आपको याद रखना होगा ये चार साल जैसे बीते हैं आने वाला साल भी जैसे बीतेगा आपको सही जवाब उसका देना है